दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए लेके आया हूँ एक अल्टीमेट कैप्टन अमेरिका कस्टमाइजेशन। यहाँ पे आपको बहुत ही कमाल का Home Screen डिजाइन देखने को मिल जाएगा, साथ ही कंट्रोल्स भी आपको यहाँ पे फुल चेंज देखने को मिलेंगे। एंड यहाँ पे Lock Screen की बात करें वो भी एकदम आपको अल्टीमेट देखने को मिल जाएगी। तो वीडियो बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, पसंद आएगी आपको हंड्रेड परसेंट लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सेटअप को अप्लाई करने से पहले आपको कुछ बेसिक सेटिंग्स करना पड़ेगा, कुछ खास सेटिंग्स नहीं है। आपको यहाँ पे चार या पांच आइकन्स ऐड करने पड़ेंगे। उसके बाद क्या करना है, स्क्रीन के ऊपर जूम इन करना, विजिट का आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा, उसके ऊपर आपको टैप करना है। एंड आपके सामने यहाँ पे जो फर्स्ट वाली क्लॉक विजिट देखने को मिलती है, इसको आप यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर ऐड कर लेना। ऐड करने के बाद अब बारी आती है Themes को डाउनलोड करने की। तो सिंपल आपको थीम स्टोर एपीके ओपन करना है एंड आपको ये वाली थीम डाउनलोड करनी है। एंड ये वाली थीम डाउनलोड कर लेना। बेसिकली इस वाली थीम को हम सिस्टम के लिए अप्लाई करेंगे। एंड ये वाली थीम आपको ट्वेंटी फाइव एमबी की देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम भी देख सकते हो। एंड ये वाली थीम आपको बेसिकली सिस्टम के लिए अप्लाई करनी है। थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ भी कस्टमाइज नहीं करना, डायरेक्ट आपको अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है एंड ये वाली थीम अप्लाई हो जाएगी। अप्लाई होने के बाद आपके सामने कंट्रोल सेंटर चेंज हो जाएगा। एंड अब बारी आती है Home Screen को चेंज करने की। तो Home Screen को चेंज करने के लिए बेसिकली मेरे को काफी ज्यादा टाइम लगा। ये वाली आपको थीम डाउनलोड करना पड़ेगा जो कि 7.3 एमबी की थीम देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम भी देख सकते हो। एंड ये वाली थीम आपको डाउनलोड करनी है। ये वाली थीम को डाउनलोड करने के बाद आपको यहाँ पे कस्टमाइज वाले ऑप्शन में जाना है। Home Screen के ऊपर आपको इसका टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना है। अब बारी आती है Lock Screen को कस्टमाइज करने की। तो Lock Screen को कस्टमाइज करने के लिए बेसिकली हम ये वाली थीम यूज करेंगे। यहाँ पे मेरे को काफी ज्यादा कमाल की विजिट लगी एंड यहाँ पे आपको बहुत ही कमाल के फीचर्स भी मिल जाएंगे। एंड ये वाली थीम आपको थ्री पॉइंट एट एमबी की देखने को मिल जाती है। एंड यहाँ पे आप क्रिएटर का नेम भी देख सकते हो। एंड ये वाली थीम को आप जैसे अप्लाई करोगे आपके सामने ये वाला वॉलपेपर शो होगा, बट इसको आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो कैसे Lock Screen का वॉलपेपर रिप्लेस करते हैं, यहाँ पे आई बटन में आपको एक वीडियो दिख रही होगी, इसको देख लेना। इसको देखने के बाद आप अपनी Lock Screen का वॉलपेपर चेंज कर पाओगे। एंड उसके बाद आपको क्या करना है, कस्टमाइज वाले ऑप्शन में जाना है, Lock Screen के ऊपर आपको इसका टिक लगा के इसको अप्लाई कर देना है एंड ये वाली थीम अप्लाई हो जाएगी। Themes को अप्लाई होने के बाद अब बारी आती है वॉलपेपर्स को चेंज करने की। तो Home Screen का वॉलपेपर चेंज करने के लिए मैंने खुद से एक वॉलपेपर मॉडिफाई कर रखा है। यहाँ पे कैप्टन अमेरिका का आपको यहाँ पे टेक्स्ट ऐड कर रखा है, साथ ही वॉलपेपर की क्वालिटी भी आपको काफी कमाल की देखने को मिल जाएगी। एंड वॉलपेपर को डाउनलोड करने के बाद आपको साइज को ज्यादा या कम करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिंपल क्या करना है, सेट वॉलपेपर के ऊपर क्लिक करके इसको Home Screen के ऊपर आपको इसको अप्लाई कर देना है। तो सभी Themes एंड वॉलपेपर्स को अप्लाई करने के बाद आपके सामने Home Screen डिजाइन कुछ इस टाइप का यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको जो विजिट देखने को मिलती है वो भी फुल चेंज हो जाती है। यहाँ पे आपके सामने न्यू आइकन पैक देखने को मिल जाता है एंड कंप्लीट आइकन्स में न्यू डिजाइन देखने को मिलती है। साथ ही यहाँ पे आपके सामने आइकन्स में ब्लर इफेक्ट भी देखने को मिल जाएगा। कंट्रोल सेंटर की बात करें वो भी इस थीम के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। एंड यहाँ पे आप देखोगे तो डिफरेंट टाइप का आपको यहाँ पे व्यू मिल जाता है, बैकग्राउंड ब्लर हो जाता है, साथ ही टोंगल्स में आपको न्यू डिजाइन भी देखने को मिलती है। एंड नोटिफिकेशन सेंटर की बात करें वो भी फुल चेंज हो जाता है। साथ ही टॉप में आपको जो नेटवर्क बार देखने को मिलता है उसको भी चेंज करके दिया जाता है। एंड बात करें सेटिंग वाई के बारे में, तो सेटिंग वाई को आप जैसे ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का यहाँ पे लुक मिल जाएगा।
एंड यहाँ पे आपके सामने फोन की बात करें वो भी चेंज हो जाती है। साथ ही यहाँ पे आपके सामने जो टोंगल्स देखने को मिलते हैं वो भी एकदम कमाल के देखने को मिल जाता है। एंड न्यू आपके सामने डिजाइन देखने को मिलती है। एंड बात करें वॉल्यूम बार के बारे में तो वॉल्यूम बार आपको यहाँ पे नॉर्मल सा मिल जाएगा, ज्यादा कुछ आपको खास चेंज देखने को नहीं मिलेगा। डायलर यूआई से क्रिएटिव फीचर आपको यहाँ पे Lock Screen का देखने को मिल जाएगा। जैसे आप ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस टाइप का यहाँ पे व्यू मिल जाएगा। ये वाली विजिट यार बहुत ही कमाल की देखने को मिल जाती है। साथ ही ये वाला वॉलपेपर मैंने खुद से मॉडिफाई किया है। यहाँ पे मैंने कैप्टन अमेरिका का टेक्स्ट ऐड कर रखा है एंड आपके सामने बहुत ही कमाल का व्यू मिल जाता है। क्वालिटी बहुत ही कमाल की मिल जाती है। एंड जैसे आप इस वाले विजिट के ऊपर टैप करते हो आपके सामने एक डिफरेंट टाइप का म्यूजिक प्लेयर भी ओपन हो जाता है जो कि प्रॉपर वर्क करता है। बस फिलहाल वीडियो में इतना। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड अभी तक आपने डायनेमिक आइसलैंड वाली वीडियो नहीं देखी हो तो एंड स्क्रीन में राइट में आपको एक वीडियो दिख रही होगी, इसके ऊपर आप टैप कर सकते हो।